Hi friends, subscribe my YouTube channel and press the bell icon. तो आज मैं बताऊंगा, अगर आप stashfin का क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं और उसका लिमिट को जो है bank account में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इस वीडियो को last tak dekhte rahye। मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप stashfin का जो लिमिट है उसको bank account में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो सबसे तो पहले आपको यहाँ लोड माय कार्ड करना है। आपका जितना भी लिमिट है उसको आप अपना यहाँ से लोड कर दीजिएगा आपका कार्ड पे। तो यहाँ आपका कार्ड का बैलेंस जो है शो हो जाएगा और इस बैलेंस को आपको bank account में ट्रांसफ़र करना है। तो सबसे पहले आप अपना फ़ोन पे खोल लीजिए। ओके, उसके बाद यहाँ रेंट पेमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ऐड न्यू अकाउंट में क्लिक करना है। उसके बाद आपका अकाउंट नंबर यहाँ से ऐड कर लेना है। तो मैं पहले से ही अकाउंट ऐड कर चुका हूँ, इसीलिए मैं यहाँ डायरेक्टली अमाउंट दे देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे यूजिंग क्रेडिट कार्ड आपको चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना अकाउंट मतलब यहाँ दिख जाएगा। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे कार्ड अपना नंबर जो है आपको यहाँ से फिल कर देना है, कार्ड एक्सपायरी एंड सीवीवी। तो चलिए मैं अपना कार्ड का जो है यहाँ फिल कर देता हूँ। ओके, तो इसका कार्ड नंबर यहाँ मैं फिल कर देता हूँ पूरा। ओके, उसके बाद card number, expiry and CVV मैंने फिल कर दिया। उसके बाद पे पे क्लिक कर दिया। ओके, उसके बाद आपका जो भी मतलब रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आपका ओटीपी आ जाएगा और उस ओटीपी को यहाँ फिल कर देना है और इंस्टेंटली आपका bank account में जो है अमाउंट चला जाएगा। ओके, तो यहाँ इंटर ओटीपी मैनुअली ले लिया। ओके, उसके बाद एक बार क्लिक कर देते हैं यहाँ पे। उसके बाद वेरीफाई टू प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। ओके ओके, तो चलिए यहाँ वेरीफाई टू प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं। ओके, तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो मेरा पेमेंट है सक्सेसफुली जा चुका है मेरा bank account में। आप इसी तरह से आप अपना कोई भी क्रेडिट कार्ड हो या प्रीपेड कार्ड हो, उसका जो लिमिट है उसको bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हैं आपका रेंट के माध्यम से। फ़ोन पे है, इसके माध्यम से आप कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होता है इस पर या कन्फ्यूज़न है तो मुझे comment section में बताइएगा या फिर मेरा इंस्टाग्राम आईडी पर मैसेज कीजिए, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई दे दूँगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा।